Hello everyone, welcome back to the channel. Myself chef Ruchi Saxena, founder of RGS culinary, और आज आप सभी के लिए power pack रेसिपी के साथ में आई हूँ, जिसे बस सर्दियों में बनाएं एक बार और खाएं पूरे महीने। कुछ इस तरीके की इंटरेस्टिंग सी ये रेसिपी है। तो फिर चलिए देर नहीं करते हैं और चलते हैं kitchen में लाजवाब सी रेसिपी बनाने। मिलते हैं छोटे से ब्रेक के बाद। सो पावर पैक सर्दियों के दुख दर्द का इलाज, कुछ ऐसी ये रेसिपी बनाने से पहले यहाँ पर मैंने ले लिया है एक पैन में घी। अब घी में यहाँ पे मैं हर तरीके के जो सीड्स होते हैं उसे रोस्ट करूँगी, जिसमें होती है बहुत सारे मिनरल, बहुत सारे विटामिन्स। ये चीज़ खाना बेहद ज़रूरी है लाइफ में। इसमें मैंने सबसे पहले पम्पकिन सीड को रोस्ट कर लिया है और अब मैंने यहाँ पर लिए हैं walnut. साथ ही में लो कैलोरीज वाले कुछ मखाने भी ले लेते हैं। तो ये लीजिए, फटाफट से मैंने मखानों को भी रोस्ट कर लिया है सेम घी में। और हाँ, ये याद रखिए कि बहुत ज़्यादा घी का इस्तेमाल ना करें। यहाँ पर मैंने सिर्फ एक चम्मच घी लिया था, जिसमें मैंने सीड्स भी रोस्ट किए हैं और मखानों को भी रोस्ट किया है। जैसा कि मैंने बताया है कि इसमें सब कुछ पावर पैक इंग्रेडिएंट जाने वाला है, जिसके लिए मैंने दोबारा से ले लिया है कढ़ाई में घी और यहाँ पर लिया है रागी और oats का आटे को मिलाकर। साथ ही में मैंने यहाँ पर लिया है हाफ कटोरी wheat flour. तो इंग्रेडिएंट देखिए आप समझ गए होंगे कि ये रेसिपी कितनी अच्छी बनने वाली है, बिल्कुल परफेक्ट है विंटर्स के लिए। रेसिपी को पूरा ज़रूर देखिएगा, आधा अधूरा मत देखिएगा, नहीं तो आप इंग्रेडिएंट को मिस कर देंगे। और अब मैंने यहाँ पे जो मखाने को रोस्ट करके लिया था ना, उसे यहाँ पर ग्राइंड कर लेंगे। दरदरा ग्राइंड करना है, उसे भी इसमें मिला लेंगे। सारे चीज़ जो मैंने यहाँ लिए थे रोस्ट करके उसे भी मिला लेंगे। तो बस फटाफट से सभी इंग्रेडिएंट को मिक्स करते हैं और इसे रख लेते हैं साइड में। इस सारे ड्राई इंग्रेडिएंट को हमने यहाँ पर एक बर्तन में ट्रांसफ़र कर लिया है और इसे थोड़ा ठंडा कर लेंगे। गाइस, ये रेसिपी स्पेशली आप लोग के साथ इसलिए शेयर कर रही हूँ क्योंकि अगर जो डायबिटिक पेशेंट है उन्हें अगर स्वीट की क्रेविंग हो रही है तो वो उसे इंजॉय कर सकें, जिसके लिए मैंने यहाँ पर जैगरी का पाउडर लिया है और केसर को पानी में घोल कर लिया है। गुड़ अच्छी तरीके से घुल चुका है, आप देख सकते हैं। और यहाँ पर मैंने अब डाल दिया है mawa. साथ ही में ड्राई फ्रूट्स ऐड करेंगे, जिसमें ये मेरे पास शुगर फ्री मिठाई थी, जिसमें ड्राई फ्रूट्स के साथ में बनाई हुई मैंने इसका इस्तेमाल किया है। तो बस ये देखिए, यहाँ पर जैगरी का सिरप ड्राई फ्रूट्स के साथ में कितना अच्छा लग रहा है। और साथ ही में अब डाल देंगे सोंठ का पाउडर, जो कि विंटर में अगर आप किसी रेसिपी में इस्तेमाल करते हैं ना तो वो बहुत ही यूज़फुल रहेगा। सो हमारा लिक्विड मिक्सचर भी यहाँ पर रेडी हो गया है। इसे एक तार या दो तार की चाशनी बिल्कुल नहीं बनानी है, जस्ट जैसे ही पक जाएगा हम अपना ड्राई इंग्रेडिएंट इसमें ऐड कर देंगे। तो यहाँ पर ड्राई मिक्सचर डालने के टाइम पे ध्यान रखें कि मिक्सचर अच्छे से ठंडा होना चाहिए और साथ में अब हम इसे एक दूसरे के साथ में मिलाएंगे। तो हुई ना बिल्कुल विंटर के लिए perfect recipe. Oats, dry fruits, सोंठ का पाउडर, सब कुछ इस रेसिपी के अंदर है और बहुत ही डिलीशियस सी ये बनकर तैयार हो गई। मुझे तो बनाने वक्त ही मुंह में पानी आ रहा था। साथ ही में डाल देंगे एक से दो चम्मच घी और अच्छी तरीके से सभी सामग्री को मिला लेंगे। यकीन मानिए दोस्तों, अगर एक बार ये रेसिपी बनाकर रख लेना तो पूरे सर्दियों आप इसे एंजॉय करने वाले हैं। यकीन मानिए दोस्तों, आपको इससे ज़्यादा क्या बताऊं कि मैं तो पूरे महीने वेट ही नहीं कर पाई और ये बना कर रखी मैंने और फटाफट से ये ख़त्म हो गई। बस इस तरीके से power pack bar को आप एक किश्ती में जमा लीजिए या फिर थाली में सेट कर लीजिए और रेक्टेंगल या फिर ट्रायंगल अपने इच्छा के अकॉर्डिंग शेप में कट करिए और दो घंटे के लिए आप इसे यूं ही छोड़ दें। बस जैसे ही ये ठंडा हो जाएगा उसके बाद आप इसे निकालें और एंजॉय करें। आप देख सकते हैं कितनी डिलीशियस सी हमारे पास power pack bar बनकर तैयार हो गई है। इसके साथ मैं सिर्फ एक ही बात कहना चाहूँगी, जैसा कि लास्ट में बोलते हैं कि अगर आपको आरजीएस की रेसिपी पसंद आती है तो आप चैनल को Subscribe कर लीजिए, कमेंट करना, लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। कमेंट्स करके मुझे ज़रूर बताएं कि आपको कैसी लगती है हमारी रेसिपीज़। सो फ्रेंड्स, आप भी अपने घर पर इसे बनाएं, अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ शेयर करें। सो गाइस, इस तरीके से एयर टाइट कंटेनर में इसे स्टोर करें और पूरे महीने रख कर खाएं। इसी के साथ आज का वीडियो यहाँ पर एंड करती हूँ। मिलती हूँ आपसे एक और न्यू वीडियो में सुबह ग्यारह बजे एक न्यू रेसिपी के साथ। Bye bye everyone.